नमस्कार प्यारे साथ यों दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल के लिए रिजिनिंग से संबंदित हमारी जो सीरी चली हुए चैप्टर वाईज इस वीडियो में हम आपसे डिसकस करेंगे वरग से संबंदित जितनी भी मोस्ट इंपोर्डन टाइप है आयत यानि रेक्टैंगल स स्केर काउंट करना तो साथियो सबसे पहले वरग क्या होता है आपको क्लियर है वरग में कितनी गुजा होती है चार और चारों ही क्या मिलेंगी साथियो एकवल समान एक जैसी ये चीज़े आप सभी को क्लियर है तो ध्यान से देखे हम वी दिन कुछी सेकंडों में किस प् और ये चार वरग हमारी कौम से हो जाएंगे साथियो बिल्कुल चोटे जो आपको सभी को दिखाई दे रहे है ठीक है इसके बाद इन चारों को मर्ज करेंगे इन चारों को मिलाएंगे तो एक हमारे पास क्या हो जागा बड़ा वरग यानि टोटल इसमें कितने वरग है प ठीक है और हो सकता है हमारे से गल्ट भी हो जाएं आपको इस परकार से नहीं करना आप किस परकार से करेंगे ध्यान से समझें बहुत ही आसान इसकी ट्रिक है आपको राइट साइड दाएं साइड से उपर से नीचे आपको काउंटिंग करना है कुछ इस परकार से हर बोक् की संख्या जो हमें दिखाई दे रही हैं इसके बाद सिंपली इन नंबर को ही आपको एड़ करना है चार में एक एड़ करें कितने हो जाएंगे पांच मतलब इस फीगर में हमारे पास कितने वरग साथ यू पांच ठीक है तो आप सेकंड कुशन को ध्यान से समझे सबसे पहल का चार तीन का यहां पर नो इसके बाद सिंपली नंबर को यह आपको एड़ करना एं नो और चार तेरा और उर यहां पर 14 मतलब हमारी जो फीगर दी गई है इसमें टोटल वरग कितने रहेंगे हमारे पास 14 नंबर ठीक है इसी परकार से जो हमारे पास थाड नंबर Simply number को आप add कीजिए 16 और 4 20, 9 और 10, 20 और 10 यहाँ पे 30, 30 और 25 कितने हो जाएंगे साथ यहाँ पे 55 मतलब सात्यों हमारे पाँ जो 3rd number question दिया गया है इस figure के अंदर total वरक कितने रहेंगे हमारे पास 55 इसके बाद सात्यों question number आप 4 को ध्यान से समझें सबसे पहले आपको यहाँ पे number note down करने 1, 2, 3 लेकिन सात्यों अब इसमें directly इन number का आपको वरग नहीं करना है आप कहोगे sir क्यों क्यों का reason समझें सात्यों देखें यहाँ पे उपर से एक line है यानि vertical line हो और horizontal एक हो यानि उपर से जितनी line है न उतनी line side से हो तब यह आप इस kriya को apply कर सकते हैं इस trick को आप लगा सकते हैं ठीक है जैसे इसमें देखें उपर से 2 line है side से भी 2 है इसमें देखें उपर से 1, 2, 3, 4 चार vertical है तो चार ही horizontal है लेकिन इसमें देखें सात्यों top से 1, 2, 3 तीन आपकी vertical है और side से 2 क्या है horizontal तो इसमें आप इस परकार का rule नहीं लगा सकते हैं तो इसमें क्या करेंगे सात्यों ओपर से भी number note down करने और यहां पर बाएं से दाएं भी आपको number note down करने कुछ इस परकार से 1, 2, 3, 4 ठीक है अब इसके बाद यहां पर दाएं side से जो corner है इस corner के जो नजदीक number है न सात्यों इनके आपको multiply करना है जैसे सबसे पहले इस 4 की 3 के साथ 4 ती कितने हो जाएंगे हमारे पास यहां पर 12 इसके बाद इस 3 की 2 के साथ 3 दून यहां पर 6 इसके बाद इस 2 की 1 के साथ 2 एकम 2 ठीक है अब एक side में number कम है एक side में ज्यादा है तो एक side के number पहले खतम होंगे तो दूसरी side में जो भी number आपके extra बचे हैं आप उन्हें कर देंगे ठीक है उनका यहां पर कोई यूज नहीं है सिंपली इस दाएं corner से नजदीक number के आपको multiply करना है जितने भी number की multiply हो इसके बाद यहां पर जो हमें number प्राप्त होंगे न सातियों simply नहीं को आपको add करना है जैसे दो और चे आट और दो यहां पर दस एक और यहां पर एक दो यानि यहां पर कितने हो जाएंगे 20-20 मतलब यह जो figure दी गई इसमें सातियों total वरक कितने हो जाएंगे हमारे पास 20-20 ठीक है अब आप सोच रहे होंगे सातियों किसमें क्या trick ल लगा सकते हैं चीक है जैसे फास्ट सेकंड और थर्ड में भी ट्रिक आपकी लागू होगी जैसे आप देख सकते हैं उपर से नंबर लिखे हमने नीचे भी नंबर लिख दीजी वन टू इस परकार से और यहां दाएं कॉर्णर से नंबर की multiply कीजिए दो और दो की multiply करेंग करेंगे सेम यह अंसर रहेगा तो सात्यों इन में जो भी ट्रिक आपको अच्छी लिए आप उसे अपलाई कर सकते हैं इसका ध्यान रखना है उपर से जितनी लाइन है यानि जितनी वर्टिकल लाइन है साइड से भी अगर एक्वल लाइन है तो आप नंबर लिखके उसका वरग करेंगे और वरग को एड कर सकते हैं लेकिन लाइन कम या जादा है तो आपको सिंपली यह ट्रिक को अपलाई करना है ठीक है उपर नीचे नंबर नोट डाउन करेंगे दाएं साइड से नंबर की मल्टिप्लाई आपको करना है इसके बाद जो नंबर आपको प्राप तोटल कितने वरग हैं तो आपको सिंपली करना क्या है साथ यू बस इस फिगर को आपको ध्यान रखना है इस प्रकार के बोक्स में टोटल हमारे पास वरग कितने हैं पांच बार बार में काउंट करने के हो सकता नहीं है अब एक्जाम आपसे क्या पूछ सकता है यह जो अलग अलग कीजी आपको सिंपली यहां पर दो बोक्स दिखाए दे रहें अगर यहां से हम अलग अलग बोक्स कर दे हमारे पास यह पहला बोक्स यह सेकंड बोक्स तो साथ यह एक बोक्स का मान हमारे पास कितना है पांच तो पहले बोक्स में हमारे पास पांच और इसके ने दोनों को joint करके पूछा हैं तो simply आप इन दोनों को merge कीजिए add कीजिए इसके बाद देखिए extra कितने वरग बन रहे हैं तो आप कहेंगे इन दोनों को add करने के बाद हमारे पास एक यहां पर यह वरग बनेगा आप इसको इस प्रकार से भी लगा सकते हैं अभी हमने आपसे क्लियर किया है पिछली टाइप में उपर से वर्टिकल तीन है होरीजंटल एक है कम या ज्यादा लाइन हो तो आप यहां पर नमबर इस प्रकार से नोट डाउन करेंगे वान टू और नीचे भी आप नमबर हम हो जाएंगे एक साइड में बचेंगे तो एक साइड में बचे वे नमबरों को आपको डिलिट करना है ठीक है जितने नमबर के आपने मल्टिप्लाई किया है बस यहां पर जो नमबर प्राप्त हो इनी को आपको एड करना है आठ में तीन एड करेंग कितने हो जाएंगे 11 ठीक है मतलब इस figure में हमारे पास कितने वरग है total 11 चलिए इसके बाद second question को ध्यान से देखें सात्यों इसमें आप ध्यान से देखें इस प्रकार के कितने वरग है कितने वरग है तीन आपको दिखाई दे रहें जैसे सबसे पहला हमारा यह वरग तो पहले वरग में कितना हो हो जाएगा 7 फाच इसके बाद फिर से हमारे पास second इसमें भी कितना हो जाएगा पाच इसके बाद कितना हो कुछ वरक को double count किया है आपको विसर कैसे है ध्यान से देखें अगर हम पहले वरक की बात करें तो हमारे पास एक, दो, तीन, चार चार हमारे पास छोटे वरक है और एक इस बड़े वरक को मिला कर तो पहले में तो हमारे पास कितने है पांच, कोई दिक्कत नी है लेकिन हम जैसे सैकंड में चलेंगे साथ और इसमें ध्यान से देखें हमारे पास एक, दो, तीन, चार और हमारे पास यह पांच देखने में तो पांच है लेकिन साथ यो यह जो दो नमबर है ये तो हम इस 5 में count करी चुके पहले ही और इस C को भी यानि इस तीसरे number को भी हम फिर से count कर रहे हैं इसका मतलब साथ हो ये जो वरग हमारे पास है ये हमने double count क्या है तो second में केवल कितने बनेंगे हमारे पास 4 एक दो ये हमें count नहीं करना 3 और एक ये बड़ा वरग तो second में कितने हो जाएंगे चार इसी परकार से next में देखें आप लोग एक दो तीन चार और हमारे पास ये complete पांच लेकिन ये जो वरग है साथ हुए हमने इस 4 में पहले ही count कर लिया मतलब इस और को हम double count नहीं कर सकते हैं सत्ति परकार के फिगर में हमारे पास टोटल वरग कितने हैं पांच तो आप इसमें देखिए इस प्रकार के कितने box हमारे पास है? 3 1, 2, 3 कितने box हमारे पास है? 3 simply बस इसको 5 से आपको multiply करना है 5 3 हमारे पास? 15 ठीक है 5 से multiply क्यों करना है? क्योंकि इसका base हमारे पास कितना है? 5 अब इसके बाद सात्यों जितने box दिखाए दे रहें? कितने box हमारे पास है? 3 बस इससे एक कम digit आपको कम करना है 3 है तो इसमें से बस आपको 2 की कमी कर देना है कितने हो जाएंगा हमारे पास यहाँ पर 13 ठीक है अगर यहाँ पर 10 box हो तो 9 कम करना है 8 हो तो 7 कम करने जैसे मान लिजे इसी परकार का हमने एक box और आपके पास यहाँ पर आइड कर दिया इस परकार से अब इसमें कितने है? total box कितने हो गए हमारे पास? 4 एक कमान कितना है? 5 तो 5 ओक 20 माइंड में ही कर लेना आप लोग अब 4 box हैं बस इसमें 3 कम कर दीजे कितने हो जाएंगे हमारे पास? 17 माली जी आपको बोल दीजाए इस परकार के total इस परकार की continue series के box आपके पास 10 है कितने है? 10 तो बताएं तो एक कमान कितना है? 5 तो 10 में कितने हो जाएंगे? 7 कितने बोक्स हमारे पास है? 10 बस एक कम कीजिए इसमें कितने हो जाएंगे? 41 41 ठीक है हालाकि एक्जाम में इतने क्यूशन आपसे नहीं पूछे जाएंगे यहां पर 2, 3, 2, 3 इस परकार से ही वरग लिखें मिलेंगे तो आप विदिन कुछी सेकंडों में लगा सकते हैं उमिद करते हैं यह कंसप्ट आपको यहां पर किलियर है इसके बाद क्यूशन नंबर 3 की तरफ देखें साथियों अगर आप इसका बेसिक काउंट करेंगे तो थोड़ा टाइम ज़ादा लगया किस परकार से मैं दिखा देता हूं देखिए अंदर से आपको काउंट करना 1,2,3,4 चार चोटे हैं इसके बाद एक इस कंप्लिट को हम मिलाएंगे तो कितने हो जाएंगे मारे पास 5 ठीक है अब इस वरग को आप यहां से रब कर दीजिए क्योंकि इसका अब जितना काम था वो किलिए रहे यह किसी के साथ एक्स्ट्रा वरग नहीं बनाएगा आप बना के देख सकते हूं तो यहां से हमने इसको माल लीजिए यहां से रब कर दिया इस परकार से ठीक है अब नेक्ट में भी कितने हमारे पास यहां से रब कर दीजिए इसका भी रोल कतम अब देखिए फिर से कितने बच गए हमारे पास फिर से पाँच वान टू त्री फोर और एक हमारे पास पाँच तो टोटल कितने हो जाएंगा हमारे पास साथ हूं यहां पे पंदरा नमबर ठीक है लेकिन इस प्रकार से बार-बार क्रिया को रब करेंगे साथ हो तो बहुत ज़्यादा हमारा टाइम लगेगा और एक्जाम में हम इस प्रकार कर भी नहीं सकते हैं तो हमें क्या करना है देखिए बिल्कुल सिंपल है हमारे पास इस प्रकार से हमें वरग दिये गए एक वरग और यहां पे हमारे पास दो वरग और एक हमें लास्ट में दिया गया तीन वरग तो आपको क्या करना है साथ हो continue counting करना है किसी भी एक corner से जैसे आप यहाँ पे कर सकते 123 यहाँ पे कर सकते 123 123 123 जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आप वहाँ पे कीजिए और जो भी last number आपको प्राप्त हो last number क्या है 3 तो simply बस इसको आपको 5 से multiply करना है 3 5 कितने हो गए 15 और यहाँ पे भी answer कितना देखे हमने basic से count कि तब भी 15 पाँच से multiply क्यों करना है इसका region clear है क्योंकि इस box की मदद से हम निकाल सकते हैं इसमें कितने हैं 5 इसी प्रकार के box इसमें मर्ज किये गए कितने भी box add करके देख सकता है एक जमान लिजिए हमने यहाँ पर एक और box square कर दिया आप बताइए इसमें कितने हो जाएंगे आपके पास तीन के बाद चार तो चार को 5 से multiply कीजिए पांचों कहां पर 20 ठीक है इस प्रकार के 7 box हो 5 से multiply कीजिए 7 5 35 एक बात ध्यान रखने के मान लिजिए यहाँ पर इसके बाद एक और box रख दिया जाए चार हमारे पास यह है और एक वरग हमारे पास इस परकार से इसमें connect कर दिया जाए तो कापी student गलती है करेंगे सात्यों चार चार के बाद यहाँ पे 5 और 5 को 5 से multiply कर देते हैं ऐसा नहीं करना आपको ध्यान रखना है जहां तक यह line connect है वहां तक हमें 5 से multiply करना है ठीक है त 21 ठीक है उमीद करते हैं यह logic भी आपको यहाँ पे clear हो चुका है इसके बाद देखिए next question हमारे पास अब इस परकार की figure दी जाएगी सात्यों तो काफी काफी पजल ताइप का question लग रहा है लेकिन बिल्कुल सिंपल है सात्यों यह जो हमारे पास यहाँ पर वरग दिएगे आप इने रप कर दीजे इस परकार से माली जी यह वरग हमारे पास है ही नहीं इनको बिल्कुल माइन से आपको delete करना है और उसके बाद हमें question लगाना है तो देखिए अब आप question नहीं लगा सकते हैं आप कहेंगे सर बिल्कुल सिंपल है हम कुछी second हो में लगा देंगे किस इस परकार से ध्यान से देखें one two three four one two three four नमबर इकोल है तो आप इनके डारेक्ट वरग कीजिए एक का वरग एक दो का चार तीन का नो चार का सोला जोड़ ये सोला और चार बीस बीस और दस तीस मतलब इस परकार की figure दी जाएगी तो हमारे पास कितने हैं तीस लेगन एक इसके बाद यहां पर एक वरग एड तो सात्य इसमें करना क्या है देखें एक दो तीन चार और एक हमारे पास यह पांच मतलब यहीं तो figure में दिखाई दे रही है तो इस कमान हमारे पास कितना है पांच तो इस परकार के सारे box है यह काउंट कीजिए कितने यहां पर भी प यहां पर यहां पर यहां पर इन फिगर में हमारे पास कितने हैं तो और यह है यह तक तो 5ुष मुर्ण में कोई द्यक्कत नहीं आगर एक पर इस परकार कर दे कर दे 2 Carloducantage 1-2 लाइन और हमारे पास यहां 5-2 दि ठीक है, 5 तो हमारे पास पहले थे और एक हमारे पास ये वरग इसमें मर्ज क्या गए, एड क्या गए तो 5 और 1 कितने हो जाएगा हमारे पास 6 अगर इस परकार की figure दीजए माल यहाँ पर जैसे figure यह इस परकार की exam बना देता पहले से यहाँ पर इस परकार से, ठीक है, तो यह आपके कितनी मातर देंगे हमें, 6, एक कमान कितना हो जाएगा इसमें, 6, इसको आप और ध्यान रखना, तो एक, दो, तीन, च्यार, टोटल च्यार है, एक कमान 6, 6, चो कितने हो जाएगे, 24, वो 30 हमारे पास पहले थे, तो हमारा अंस हाँ पर किलियर है, ठीक है, अब आईए, इससे जो अगली हमारी टाइप रहेगी, रेक्टेंगल, आयत से सम्बंदित, किस परकार के क्यूशन एक्जाम आपसे पूछ सकता है, सभी परकार के डाटा हम आपके हाँ पर किलियर करने वाले हैं, चली सात्यों, इसके बाद हमा होती है, लेकिन आयत में क्या होगी, आमने सामने की जो भुजा होती है, एक्वल होती है, ठीक है, तो सात्यों जो रेक्टेंगल के क्यूशन है, एक्जाम आपसे पूस्ता कम है, क्यों पूस्ता कम है, क्योंकि सात्यों इसमें रेक्टेंगल काफी ज़्यादा मात्रा में ब एट आपकी फिर टोटल मिला के नाइन ठीक है लेकिन हम इस परकार से नहीं करना है इस परकार से करेंगे तो काफे ज़्यादा आपका टाइम यहाँ पर लगने वाला है तो आप क्या करेंगे बहुत ही आसान तरीका हमने आपको बता रखा है अगर आपसे आये पूची जाए तो साथ यो टोप यानि उपर की साइड में आपको बाएं से दाएं कंटिनू काउंटिंग करना है इस परकार से अपकी बार 1,2,3,4,5 इस परकार से ठीक है इसके बाद टोप टू बोटम उपर से निचे भी आपको पहली वाल लाइन में नमबर को नोट डाउन करना 1 इसक की दाइध करों के बाद साथ ओपर के नंमबर को ऊपर अड़ कीजिए 1 में 2 एड करें यहां पर 3 इसके बाद नीचे के नंबर को निचे करें यहां पर 3 दोनों साइड में जो हमें नमबर प्राप्त हों में साथ यह संपड्री सिंप्ली बास इमfirst नोर की हमें 25そうそう करना तींक बार नीचे भी continue उपर के नमबर को ऊपर नोड़ डाउन कीजिए कितने अभारे पास 20 मतलब you Pen कितने महाने पास तीज मतलब फिगर में रेक्टेंगल आयच कितनी अमट पीजी इसके बाद थे त record कितने हो जाएंगा हमारे पास चे नंबर सिम्पली 15 और चे के आपको multiply करना है तो 15 और चे के multiply करें कितने हो जाएंगा हमारे पास यहां पर 90 90 ठीक है मतलब इस फीगर के अंदर हमारे पास लसम साथ को आई सकते हैं आयत कैसे करने आपी स्वीडियों में से करने किसे करने क или लाइन कम हो चाहे ज़ादा हो किस इस परकार से एक काउंट कर में तो इसमें पर काउंट कीजितने में लें गल नम तो वह आपके क्या आइच जानी आइत कि स ýनल अगर चार नंबर चार नंबर की फिगर दी जाए片 इसमें बहुत आसान है यह जो figure दी गई है इसमें continue counting कीजिए इस परकार से 1,2,3,4 ठीक है basic count करने के हो सकता नहीं इसमें बस simply जो number दिए गए इनी को आप add कीजिए 1,2,3,4 add करें कितने हो जैंगा हमारे पास यहाँ पे 10 मतलब यह जो figure दी गए न सात्यों इसमें कितनी rectangle है 10,10 number simply आपको यही करना है ठीक है इसी परकार से यहाँ पे देखें 1,2,3,4 इसके बाद दूसरी figure इसमें connect है नीचे तो यहाँ से note down कीजिए 1,2,3,4 यहनी common number को common number पे रखने की कोसिस कीजिए और same यही apply कीजिए इने add करें कितने हो जाएंगी 10 इने add करेंगे कितने हो जाएंगे हमारे पास 10 ठीक है अलग से figure दी जाएं ठीक है लेकिन इसमें क्या है कुछ भाग हमने double count के तो आपको ज्यादा दिमाग लगाने क्यों सकता नहीं आपकी जहांपे भी आपे connected point हो connected point कहांपे है इन दोनों को कहा से connect किया गया जोड़ा गया है यहां से तो कितना भाग है आपे एक बस इसमें से एक को कम करना आपको कितने हो जाएंगे total आपकी उननीस नमर मतलब यह जो figure दी गई इसमें total है तो कितनी हमारे पास 19 ठीक है अगर माली जी एक और हमें इस प्रकार से दिया जाए और इसमें भी चार बाग कर दिया जाए इस प्रकार से एक दो तीन चार तो यहां पर भी 10 ह तो कितने हो जाते हैं मारे पास 30 ठीक है दस ईसमें दस ईसमें 30 हो जाएंगे अपके अब कितनी यहाप यह पर एक दो तीन बसे कम करना आपको क्योंकि यहां पर山ने करने कीक्ति do तो दो भागी तो कनेक्ट हमारे बस टोटल में से दो हमें कम करना है चीक है उमीद करते हैं एक अंसब ट्रेक लॉजिक सब कुछ आपका यहाँ पर किलियर है तो सात्यू यह हमारी टाइप नंबर तीन रहेगे आयत से संबंदित अब चार नंबर जो हमारी टाइप रहेगी स यह जैसे अमने जो ट्रिक यह लोगाया है सेम का सेम लोगिक आपको किस में लगाना है चतर्वुज क्यार जयी से इस अंसर करना है अगर समर पूच जाये आपकर किसके थे ahet सें ही स्यंवूज अलग से कुछ नहीं करना आपको चतर्वुज मतलnt ll होती है चार बुजा थार्ड नंबर का भी कितना आपको यहां पर ही 90 ठीक है उम्मीद करते हैं चारों मोस्ट इंपोर्टन टाइप आपके के लिए रोच चुके हैं इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिसकस किया था ट्रेंगल तिरबूत से संब्धित जितने मोस्ट नंबर पांच इसमें आपसे पूछ सकता है लाइन काउंट करने आपको ठीक है लाइन और यह हमारे पास रहेगा वर्थ से संब्धित क्यूशन है नहीं सरकल से संब्धित यह दो टाइप और है बहुत ही आसान देखिए सबसे पहली लाइन अगर आप से लाइन पूछी ज जो इस परकार के, फिगर में काफी दिक्कत होने वाली काफी出त को करना के ध्यान से समझें हमारी लाईन तीन होती है एक तो कमारे पास वर्टिकल लाइन हो टी है एक होरीजेंटल और हमारे पास इस परकार सी 33 ल sets थ измен調 बजादेश्य कांट करते हैं यहां पर बजादार नहीं कमेंanie विर्टेस्ट कमीन कोली करने से हैं यहां पर कौने एक करना है पहले क्या करेंगे चाहरा क्या जब तक एक line के बीच में gap नहीं है वो आपके एक line माने जाएगी जैसे इसमें 2 line है कौन से एक तो हमारे पास vertical है एक horizontal है तो कोई सी भी line count करें इसमें कोई दिखने जैसे हम vertical count करें तो यह साथ हो यहाँ तक एक line नहीं है यह complete एक line है नीचे तक आपकी ठीक है तो एक हमारे पास इसके बाद 2 इसके बाद 3 यानि vertical कितनी है 3 इसके बाद horizontal देखिए 1 2 3 horizontal भी कितनी है 3 तो 3 और 3 कितने हो जाएगी 6 ठीक है तो इसमें ध्यान से देखिए आप question number 4 में सारे ही doubt आपके clear होने वाले इसमें किसी प्रकार की trick नहीं होती है साथ यू बस इसका logic होता है जो हम आपको बताने की कोसिस कर रहे हैं जैसे हमारी जो figure दी गई है अब कापी आपको puzzle type की figure दिखाए दे रहे हैं करना क्या है बहुत यासान तरीक के से तीन हमारे पास line है vertical, horizontal, trichy इन में से एक line आपको पूरी figure में पहले count करना जो आपको उचित लगे जो आपको अच्छी लगे जैसे मालने जम सबसे पहले उपर से count करना शुरू कर दे vertical line ठीक है तो इसमें vertical line देखे आप नीचे से हम count करते हैं इसके बाद यहां पर दो इसके बाद यहां पर देखे टीन आपके पास यह है इसके बाद सात्यू देखे यह एक line है complete कि इसके बीच में कहीं पर भी कोई gap ने तो यह 064 1-2-3 इसके बाद हमारे पास चार इसके बाद यह पांच इस मतलब ये लाइन अमारे पास इसके बाद होरिजएंटल लाइन निचे से देखें एक तो हमारे पास यहां पर एक इसके बाद दो इसके बाद तीन इसके बाद यहां पर चार इसके बाद पांच छे यह लाइन हमारे पास कितनी है छे इसके बाद कौन से बचगे हमारे पास यह तिरची लाइन तो इसमें देखें यहां पर एक तो यहां पर एक लाइ एक यहां पर है दो लाइन तीन लाइन च्यार लाइन पाँचलाइन यह भी हमारे पास कितनी है नट्वैक टोटल आने लेन पास कितनी है six प्रकार का यहां ख़ो पहले का हमया किस में प्रकार के ऑड़ या काफी जादा न कितना सा लोजिक है है आपको कउन्ट करना कबी कुछ कभी कुछ एसा नहीं करना अपको ठीक है कोईसी भी कॉंट करें पूरी फिगर में वही लाहिन आपको चैक करना हैं उव्हकी निकाल पाएंगी इसके बाद साथ इक सर्कल करने होते हैं तो वर्थ में भी सेम ऎकंकरें क्सक्रांइब आपको करना क्या है अगर ओफ लाइन पेपर है तो आप वीजिली कर सकते हैं ओलाइन में थोड़ी दिक्कत हो सकती है क्योंकि आपको बिल्कुल डारेक्ट लिए अपनी नजरों से देखना होगा उने ओफ लाइन में क्या होगा आपके पास जो पेपर है वहाँ पे अंदर से क्योंकि कटिंग करना शुरू कर दीजे जैसे अंदर से काउंट कीजिए वान टू इसके बाद एक आओं अँपको यहां पर प्हां से देखें पांच पांच के बाद यहां से देखीं पॉरे कमारे पास कम्प्लीट हैं करने लाइए 12 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 और यहां कमारे पास से प्रकार से काउंट करना है वो लोजिक आपके सामने है तो हमारी सात्यों लगबग जितने एक्जामी क्यूशन आपसे पूछे जा सकते काउंटिंग और फिगर से सम्मंदित हमने दोनों वीडियो में आपसे डिसकस किए जिस भी साती ने पहली वीडियो नहीं देखिए तो स सबसे पहले पर्थम वीडियो को चेक आउट कीजिए उसमें हमने ट्रेंगल तिरबूच से सम्मंदित सभी प्रकार के डाटा के लिर कर रखें ठीक है और सेकिंड में हमारी जो टाइप है वरग आयत चतुरबूज लाइन आपके सरकली सभी प्रकार की जो टाइप रहेंग को हम आपको समझाने की पूरी-पूरी कोसिस करेंगे तो अमीद करते साथ यूँ पर्थम टोपिक आप सभी का किलियर हो चुका है इसके बाद अगला जो हमारा टोपिक रहेगा उसमें हम फिर से हाज ही रहते हैं तब तक के लिए सभी का धन्यवाद